नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज का हमारा वीडियो सावन 2024 के बारे में है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि वर्ष 2024 में सावन महीना कब से शुरू हो रहा है, सावन महीने का क्या महत्व है, इस साल कितने सावन सोमवार आएंगे, सावन सोमवार की पूजा विधि क्या है। सावन महीने की शुरुआत हिंदू पंचांग के अनुसार सावन महीना 22 जुलाई 2024 सोमवार से शुरू हो रहा है और 19 अगस्त 2024 सोमवार को समाप्त होगा। इस साल सावन का पहला सोमवार भी 22 जुलाई को ही होगा और सावन पूर्णिमा 19 अगस्त को होगी। सावन महीने का महत्व। सावन महीना भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा के लिए सबसे पवित्र महीना माना जाता है। इस महीने में भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। मान्यता है कि इस महीने में शिवलिंग पर जल अर्पित करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। सावन के सोमवार का विशेष महत्व है और इस दिन व्रत रखकर भगवान शिव की पूजा की जाती है। सावन महीने की मान्यताएं। सावन सोमवार। सावन के सोमवार को भगवान शिव की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। कावड़ यात्रा। इस महीने में भक्तजन गंगा जल लेकर शिवलिंगों पर चढ़ाते हैं। हरियाली। सावन को हरियाली का महीना भी कहा जाता है। इस महीने में प्रकृति हरी भरी हो जाती है। पवित्रता। सावन में व्रत रखने और पूजा करने से पाप धुल जाते हैं और मन शुद्ध होता है। सावन सोमवार। इस साल 5 सावन सोमवार आएंगे। पहला सावन सोमवार 22 जुलाई, दूसरा सावन सोमवार 29 जुलाई, तीसरा सावन सोमवार 5 अगस्त, चौथा सावन सोमवार 12 अगस्त और पांचवां सावन सोमवार 19 अगस्त 2024 को आएगा। सावन सोमवार की पूजा विधि। सुबह सूर्योदय से पहले उठें और स्नान करें। स्वच्छ वस्त्र पहनें। पूजा स्थान को साफ करें और भगवान शिव की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें। भगवान शिव को जल, दूध, घी, शहद, बेलपत्र, धतूरा, भांग, फल और फूल अर्पित करें। धूप जलाएं और aarti करें। शिव चालीसा या मंत्रों का जाप करें। दिन भर व्रत रखें और सात्विक भोजन ग्रहण करें। शाम को दीपदान करें और aarti करें। रात में सोने से पहले भगवान शिव से प्रार्थना करें। आप अपनी सुविधानुसार पूजा विधि में थोड़ा बदलाव कर सकते हैं। यदि आप व्रत नहीं रख सकते हैं तो भी आप भगवान शिव की पूजा कर सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा? तो दोस्तों, ये था सावन महीने का महत्व और पूजन विधि। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। हर हर Mahadev.